Number twenty one. Lecture number twenty one में हम लोग देखेंगे एनालिसिस ऑफ candlesticks. जो हम लोग पिछले तीन वीडियो से पढ़ रहे हैं एनालिसिस ऑफ candlestick, उसका हम लोग रिवीजन है। देखिए एनालिसिस ऑफ candlestick जो हम लोग पढ़ रहे थे, टोटल ये जो टोटल सीरीज हम लोग बनाए थे उसको हम लोग को एक साथ देखना होगा। अगर एक साथ हम लोग नहीं देखेंगे तो हम लोग सटीक अनुमान नहीं लगा पाएंगे कि मार्केट अप जाएगी या तो फिर मार्केट डाउन। तो सटीक अनुमान लगाने के लिए हम लोग को पांचों को एक बार फोकस करना पड़ेगा। तो देखिए फर्स्ट में हम लोग देखें थे size of candlestick body, candlestick body का साइज क्या होगा। तो देखिए अगर candlestick बॉडी कैंडल अगर बड़ा होगा, कैंडल अगर बड़ा होगा तो ज़्यादा बाइंग प्रेशर ज़्यादा होगा। अगर ये ग्रीन कैंडल अगर बड़ा होगा तो बाइंग प्रेशर ज़्यादा होगा, और रेड कैंडल ज़्यादा बड़ा होगा तो क्या होगा, सेलिंग प्रेशर ज़्यादा होगा, ठीक है। और देखिए शॉर्ट कैंडल होगा, ये कैंडल और ये कैंडल होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बहुत छोटा अथी बाइंग प्रेशर होगा, बहुत छोटा बाइंग प्रेशर होगा और सेलिंग प्रेशर भी बहुत ज़्यादा छोटा होगा। मतलब बहुत कम अमाउंट में कोई इंसान सेल करेगा और बहुत कम अमाउंट में कोई इंसान बाई करेगा, ठीक है। देखिए और यहाँ पे जो बाइंग प्रेशर होगा, अगर बाइंग प्रेशर ज़्यादा होगा, बाइंग प्रेशर क्या होगा, ज़्यादा होगा, तो डिमांड भी क्या होगा, इंक्रीज होगा। जब डिमांड इंक्रीज होता है तो फिर प्राइस इंक्रीज करता है। अगर डिमांड इंक्रीज करता है तो प्राइस क्या होता है, इंक्रीज करता है, ठीक है। और देखिए ये कैंडल बहुत ज़्यादा बड़ा होगा, बियरिश कैंडल बहुत ज़्यादा बड़ा होगा तो सेलिंग प्रेशर होगा। कैसा प्रेशर होगा, सेलिंग प्रेशर। जब सेल बहुत ज़्यादा लोग करेंगे तो क्या होगा, सप्लाई बढ़ जाएगी। सप्लाई क्या होगी, बढ़ जाएगी। सप्लाई जब बढ़ जाती है तो प्राइस क्या होता है, डिक्रीज कर जाता है। प्राइस क्या होती है, डिक्रीज कर जाती है, ठीक है। अब देखिए दूसरा इसका टॉपिक था candlestick मोमेंटम। Candlestick मोमेंटम अगर इस सब वीडियो को आप डिटेल में देखना चाहते हैं तो पिछले वीडियो को आप देख सकते हैं। Candlestick मोमेंटम का एक अलग सा वीडियो बना हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देख सकते हैं बुलिश मोमेंटम होता है और एक बियरिश मोमेंटम होता है, दो मोमेंटम होता है। बुलिश मोमेंटम ये देखिए, ये बुलिश मोमेंटम है और ये देखिए क्या है, बियरिश मोमेंटम है, ठीक है। यहाँ पे देखिए बुलिश, ये देखिए ये जो है ये डिक्रीजिंग है, ये कैसा है, मोमेंटम जो है वो डिक्रीज कर रहा है। पहले देखिए ये बड़ा कैंडल है, उसके बाद छोटा कैंडल है, उसके बाद छोटा कैंडल है, उसके बाद छोटा है, इसके बाद फिर और छोटा होगा, उसके बाद क्या होगा, मार्केट डाउन की तरफ चला जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये छोटा कैंडल है, ये भी उससे बड़ा है, वो उससे बड़ा है और ये बड़ा है, तो इसके बाद एक और बड़ा आएगा, फिर और भी बड़ा आ सकता है, उसके बाद जाके मार्केट क्या होगी, डाउन जाएगी। मार्केट क्या होगी, डाउन जाएगी। तो ये इस रेंज में हम लोग बहुत ईजिली से पैसा को बना सकते हैं। इस रेंज में क्या कर सकते हैं, पैसा को बहुत ईजिली से बना सकते हैं, ठीक है। यहाँ देखिए इसको क्या बोलेंगे? फास्ट मोमेंटम। ये बहुत जल्दी तेज़ी से आगे बढ़ रही है। क्यों? क्योंकि देखिए ये, ये सब के बीच में गैपिंग क्या है? बहुत ज़्यादा है। गैपिंग क्या है? बहुत ज़्यादा है। गैपिंग ज़्यादा है तो इसको बोलेंगे फास्ट मोमेंटम। आइए ये छो-, छोटा छोटा कैंडल बन रही है, मतलब पाँच मिनट का अगर कैंडल ले रहे हैं तो इतना सा ही मार्केट को कवर कर रही है, इतना सा प्राइस ही अप जा रही है, तो इसको क्या बोलेंगे? स्लो मोमेंटम। इसको क्या बोलेंगे? स्लो मोमेंटम, ठीक है। अब देखिए बियरिश मोमेंटम। अब देखिए बियरिश मोमेंटम क्या है? देखिए ये बियरिश मोमेंटम है, और देखिए ये बियरिश मोमेंटम है। देखिए बियरिश में सबसे बड़ा कैंडल है, उसके बाद फिर छोटा है, फिर छोटा है, फिर इसके बाद क्या होगा? मार्केट अप जाएगी। क्या होगी? मार्केट अप जाएगी। और ये देखिए डिक्रीज कर रहा है कैंडल, क्या हो रहा है? डिक्रीज कर रहा है। कैंडल का साइज क्या हो रही है? डिक्रीज कर रही है, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे एक कैंडल है, फिर यहाँ एक कैंडल है, और ये देखिए कैंडल का साइज क्या हो जा रहा है? इंक्रीज कर रहा है। कैंडल का साइज इंक्रीज कर रहा है, मतलब और तेज़ी से नीचे मार्केट जाएगी, और तेज़ी से क्या होगी? मार्केट नीचे जाएगी, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए लेंथ ऑफ शैडो, शैडो अगर बड़ा होगा तो क्या होगा? देखिए इसको हम लोग शैडो बोलते हैं, इसको अपर शैडो बोलते हैं, इसको लोअर शैडो बोलते हैं। और ये है जो रियल बॉडी है, ये क्या है? रियल बॉडी है। शैडो मतलब क्या होता है? यहाँ मार्केट यहाँ तक आया है और डाउन यहाँ तक गया है, लेकिन ओपन यहाँ हुआ है और क्लोज यहाँ हुआ है, ठीक है। यहाँ पे देखिए लॉन्ग शैडो, लॉन्ग शैडो ये सब में देखिए इसमें भी लॉन्ग शैडो है, इसमें भी लॉन्ग, इसमें भी लॉन्ग, इसमें भी लॉन्ग, इसमें भी लॉन्ग, ये लॉन्ग शैडो है, ठीक है। और यहाँ देखिए इस चीज़, ये छोटा छोटा शैडो है ना, तो देखिए ये छोटा शैडो है, ठीक है। अब देखिए लॉन्ग शैडो, जहाँ पे लॉन्ग शैडो होता है, जब शैडो बहुत ज़्यादा लंबा हो तो अनसर्टेनिटी बहुत ज़्यादा होता है। अनसर्टेनिटी क्या होती है? बहुत ज़्यादा होती है। क्यों? अनसर्टेनिटी होने का रीज़न क्या है? मार्केट अप भी जा सकती है और मार्केट डाउन भी जाते जा सकती है। तो इसको क्या बोलेंगे? अनसर्टेन है, पता ही नहीं है कि मार्केट क्या होगा, अप जाएगा कि डाउन जाएगी, मार्केट अप जाएगी कि डाउन जाएगी, ये अनसर्टेन है बाबू, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे देखिए मार्केट यहाँ भी अनसर्टेन है, यहाँ अप भी जा सकती है और डाउन भी जा सकती है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे स्मॉल जब शैडो, छोटा शैडो होगा तो क्या होगा? मोस्ट सॉरी यहाँ पे अनसर्टेन नहीं होगा, सर्टेन होगा, मोस्ट सर्टेन होगा, मतलब हमको पता होगा कि मार्केट कहाँ जाएगी, अप जाएगी या डाउन जाएगी। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे देखिए अगर ये ऐसा कैंडल रहेगा तो मार्केट क्या होगी? अप जाएगी, क्योंकि शैडो स्मॉल है। शैडो स्मॉल होती है तो सर्टेनिटी बहुत अच्छा होता है। सर्टेनिटी कैसा होता है? बहुत अच्छा होता है, मार्केट अप जाएगी। अगर ऐसा रहेगा तो मार्केट और क्या होगी? डाउन जाएगी। मार्केट क्या होगी? डाउन जाएगी। मतलब यहाँ पे सर्टेनिटी बहुत तगड़ा है कि अब मार्केट नीचे ही जाएगी। अब यहाँ पे मार्केट अप जाएगी, यहाँ पे मार्केट डाउन जाएगी, ठीक है।
अब देखिए position of candlestick body, candlestick body का पोजीशन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये, ये शैडो को क्या बोलते हैं, सेलिंग प्रेशर। अपर शैडो को क्या बोलते हैं, सेलिंग प्रेशर, और लोअर शैडो को क्या बोलते हैं, बाइंग प्रेशर। ले, इसको लोअर शैडो को बाइंग प्रेशर क्यों बोलते हैं, क्योंकि जो सेलर है वो मार्केट यहाँ तक नीचे लेके गया है, ठीक है, मार्केट यहाँ तक नीचे लेके गया है सेलर, लेकिन बायर क्या किया, यहाँ से अप कर दिया, मार्केट यहाँ तक किया था मार्केट अप, लेकिन क्लोज जाके यहाँ गया है। तो इसमें देख सकते हैं आप लोग, यहाँ पे बाइंग प्रेशर होता है, यहाँ पे सेलर का प्रेशर होता है। मतलब कि अगर मार्केट यहाँ तक ऊपर आया है तो सेलर इसको डाउन किया है, सेलर क्या किया है, डाउन किया है, तो इसको क्या बोलेंगे, सेलिंग प्रेशर, ठीक है। सेम ये साइड भी ये बाइंग प्रेशर है, ये सेलिंग प्रेशर है। अब देखिए बुलिश कैंडल है और बियरिश कैंडल है। तो यहाँ पे देखिए सेलर अप साइड में क्या होती है, सेलर ज़्यादा होता है, अप साइड में सेलर, और डाउन, डाउन साइडों में क्या होता है, बायर का प्रेशर ज़्यादा होता है। अप साइड में सेलर का प्रेशर ज़्यादा, डाउन साइड में बायर का प्रेशर ज़्यादा। क्यों? क्योंकि देखिए सेलर तो यहाँ तक मार्केट नीचे लेके आया था एक बार, तभी तो यहाँ साइडो बना है, लेकिन बायर क्या किया है, मार्केट को अप कर दिया है, मार्केट को क्या किया है, अप किया है, तो बायर का प्रेशर ज़्यादा हो गया ना, सेलर से बायर का प्रेशर यहाँ पे ज़्यादा हो गया है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे अगर लेस बुलिश रहेगा, ले इस कैंडल को क्या हम लोग बोलेंगे, इस कैंडल को हम लोग बोलेंगे लेस बुलिश, मतलब मार्केट धीरे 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 चढ़ेगी, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग क्या बोलेंगे, इस कैंडल को हम लोग बोलेंगे मोर बुलिश। क्यों? क्योंकि यहाँ बाइंग प्रेशर है, नीचे क्या होती है, बाइंग प्रेशर होता है, और ऊपर क्या होता है, सेलिंग प्रेशर। सेलिंग प्रेशर ज़्यादा है तो बुलिश कम होगी, यहाँ बाइंग प्रेशर ज़्यादा है तो बुलिश ज़्यादा होगी, तो मार्केट धाए से ऊपर जाएगा, मतलब बहुत तेज़ी से ऊपर जाएगा, ठीक है, ठीक है। यहाँ पे देखिए मोर बियरिश है, मोर बियरिश क्यों है, क्योंकि ये सेलिंग प्रेशर है, इसमें क्या ज़्यादा होता है, सेलिंग प्रेशर ज़्यादा होता है, ठीक है। सेलिंग प्रेशर यहाँ पे ज़्यादा है, सेलर ज़्यादा है, तो बियरिश मार्केट और क्या होगी, डाउन जाएगी, और मार्केट डाउन जाने की चांस संभावना ज़्यादा होती है, ठीक है। और इसमें देखिए यहाँ पे बाई, बाई का प्रेशर ज़्यादा है, बाई का यहाँ पे प्रेशर ज़्यादा है, बायर ज़्यादा है, तो बियरिश कब कितना होगा, बायर ज़्यादा है तो बियरिश कम होगा, बायर ज़्यादा है तो बियरिश कम होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए body to shadow ratio, body और शैडो का रेशियो, यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं बॉडी और शैडो का रेशियो। देखिए ये अपर शैडो है, ये लोअर शैडो है, ये बॉडी है, तो इसका रेशियो पे डिपेंड करेगा कि मार्केट कहाँ जा सकती है, ठीक है। तो आगे देखते हैं यहाँ पे देखिए अगर बॉडी बड़ा हो, क्या हो, बॉडी, बॉडी बड़ा हो और शैडो छोटा हो, बॉडी बड़ा हो शैडो छोटा हो तो स्ट्रॉन्ग ट्रेंड होगा। कैसा ट्रेंड होगा, स्ट्रॉन्ग ट्रेंड होगा, और ट्रेंड जो होगा वो कंटिन्यूअस कंटिन्यू रहेगा। जो जैसे कि अप ट्रेंड है, यहाँ पे अप ट्रेंड जा रही है तो ट्रेंड अप ही रहेगा, यहाँ डाउन ट्रेंड जा रही है तो डाउन ट्रेंड ही रहेगा, क्योंकि बॉडी बड़ा है, बॉडी क्या है, बड़ा है। यहाँ पे भी बॉडी बड़ा रहेगा, यहाँ पे भी बॉडी बड़ा रहेगा तो डाउन मार्केट ही जाएगा, यहाँ पे बॉडी बड़ा रहेगा तो अप ही जाएगा, क्योंकि बायर का प्रेशर ज़्यादा है, ठीक है।
यहाँ पे देख लीजिए, शैडो, अगर शैडो बड़ा हो और बॉडी छोटा हो, शैडो बड़ा हो और बॉडी छोटा हो तो बिग ट्रेड होगा, मतलब कि ट्रेड रिवर्सल होगा। मतलब यहाँ पे देखिए मार्केट डाउन आ रही है तो यहाँ पे क्या होगी, मार्केट अप जाने की संभावना ज़्यादा होगी। यहाँ पे मार्केट अप जा रही है तो यहाँ पे डाउन जाने की संभावना ज़्यादा होगी। या तो फिर ये दोनों नहीं हुआ तो क्या होगा, मार्केट कंसोलिडेट कर जाएगा एक रेंज में, जैसे कि ये रेंज है, ठीक है, रेंज में क्या होगी, मार्केट कंसोलिडेट कर जाएगी, मतलब ये इसमें चलने लगेगा मार्केट, ठीक है, ये होगा, ठीक है। यहाँ पे देख लीजिए शैडो अगर बड़ा होता है, बॉडी छोटा होता है, कंसोलिडेशन हो जाता है। जैसे देखिए ये फर्स्ट नंबर का कंसोलिडेशन मार्केट यहाँ से डाउन गया, फिर यहाँ पे कंसोलिडेट करने लगा, ठीक है। यहाँ भी ये सेकेंड नंबर, ये थर्ड नंबर देख सकते हैं आप, ये फोर नंबर देख सकते हैं, ये फिफ्थ नंबर, ये सिक्स नंबर, ये सब कंसोलिडेशन का फेज है जो मैं आपको बाद में बताऊंगा। जैसे कि एक रेंज होता है, रेंज है, देखिए ये सब क्या है, एक रेंज है। जैसे कि ये मान लीजिए कि एक रेंज है, रेंज में market up and down, up and down, ये रेजिस्टेंस, ये रेजिस्टेंस है, ये सपोर्ट है, रेजिस्टेंस और सपोर्ट पे ट्रेड करने लगेगा, ठीक है। तो आज का वीडियो हम लोग।